फिल्म इंडस्ट्री में जब तक आप काम कर रहे हो, काम मिल रहा है, आपका काम चल रहा है, तब तक ठीक है। एक बार आप आउट हुए नहीं कि कोई आपको याद भी नहीं करता है, फिर चाहे आप ज़िंदगी में काम करो या कठिनाइयों से जूझो। अभी जो कहानी मैं बताने वाली हूँ वो फिल्म इंडस्ट्री के एक ऐसे शख्स की है जिसने अपनी ज़िंदगी के 25 साल इस इंडस्ट्री को दिए। आज ये शख्स बीमार है, ये बोल नहीं सकते हैं, इन्हें पैसों की ज़रूरत है, गुज़र बसर करने में इन्हें तकलीफ़ हो रही है, लेकिन मदद करने वाला कोई भी नहीं। सबसे बड़ी बात कि इन्हें दादा साहेब फाल्के जैसा प्रेस्टिजियस पुरस्कार मिल चुका है। इन्होंने इंडस्ट्री की कई बड़ी फिल्मों में काम किया है। बतौर आर्ट डायरेक्टर ये स्टेज और सेट बनाया करते थे। हद कर दी आपने, दीवाना, सागर, हत्या, इन सभी फिल्मों पर इन्होंने काम किया है, लेकिन आज इनकी मदद करने वाला कोई नहीं। इनका नाम है लीलाधर सावंत। लंबे समय तक इंडस्ट्री में ये एक्टिव रहे और बेसिकली हैं गोवा से, लेकिन पिछले 10 सालों से ये महाराष्ट्र के वासिम में रह रहे हैं। वहीं पर ये अपनी वाइफ पुष्पा के साथ रहते हैं। पुष्पा ने एक मीडिया से बात करते हुए बताया कि किस परिस्थितियों से अभी वो और उनके पति गुजर रहे हैं। एक्चुअली लीलाधर को बीमारी हो गई, उनको हार्ट प्रॉब्लम हुई, इसके अलावा दो ब्रेन स्ट्रोक्स भी आए, जिसका इलाज करवाया। हार्ट के लिए बाईपास सर्जरी करवानी पड़ी और इन सब में जितनी जमा पूंजी थी वो सब लग गई। इसके बाद गुजर बसर करने में काफी तकलीफ हो रही है। लीलाधर और पुष्पा साथ थे, दोनों दुख भी एक दूसरे का बांट लेते, लेकिन भगवान ने ऐसा किया कि इस बीमारी के बाद लीलाधर की जबान ही छीन ली, वो बोल ही नहीं पाते हैं। लीलाधर की एक बेटी है जिसकी शादी हो गई, एक बेटा भी है जिसकी शादी के कुछ ही महीनों बाद उसकी डेथ हो गई क्योंकि उसे भी कैंसर था। लीलाधर ने जब काम किया तो उन्होंने अपने काम के लिए कई अवार्ड्स जीते। ये अवार्ड्स इनके घर में सजे हुए हैं और लीलाधर बोल तो नहीं पाते हैं, लेकिन उन अवार्ड्स को देखकर वो उन्हें हर रोज़ साफ करते हैं। ये देखकर समझ आता है कि आज भी लीलाधर अपने काम से कितने जुड़े हुए हैं और वो कितना कुछ करना चाहते थे, लेकिन अब उनके शरीर ने ही उनका साथ छोड़ दिया है। लीलाधर की वाइफ पुष्पा ने बताया कि जब वो इंडस्ट्री में काम करते थे वो एक बहुत अच्छा दौर था जो अब गुजर गया है। अब उनके घर का खर्चा चलाना काफ़ी मुश्किल है। जिस घर में वो रहते हैं उसका कुछ हिस्सा उन्होंने किराए पर दे रखा है और उस किराए से ही वो गुजर बसर कर रहे हैं। हालांकि अब अगर कोई आपदा आ जाए तो इलाज के पैसे उधारी लेकर ही करने पड़ेंगे, क्योंकि सेविंग्स के नाम पर कुछ भी नहीं है। ये दयनीय स्थिति है उस कलाकार की जिसने इंडस्ट्री में 25 साल दिए, कई फिल्मों के सेट तैयार किए, आर्ट डायरेक्टर के रूप में ये काम करते थे। इंडस्ट्री आगे बढ़ रही है, बहुत अच्छी बात है, लेकिन जो लोग पीछे छूट रहे हैं उनकी क्या कंडीशन है ये देखने वाला कोई नहीं।